बच्चों, हमने चैप्टर शुरू किया है Discovering Tut. टट कौन है ये तो हम जान चुके हैं। ये है इजिप्ट का एक राजा जिसकी मृत्यु हो चुकी है और अब निकली है उसकी मम्मी उसके कब्र से। तो चलो बच्चों, करते हैं इस चैप्टर के दूसरे भाग की शुरुआत। In his defence Carter really had little choice. तो बच्चों, क्या जाना था हमने कि कार्टर ने टट के क्या किया था? भाई टट के जो शरीर के टुकड़े थे उनको अलग कर दिया था और अपने बचाव में या फिर बचाव के प्रत्युत्तर में कार्टर, हम क्या समझ सकते हैं कि Carter really had little choice. Carter के पास बहुत कम विकल्प था, यानी कि उसके पास ये करने के अलावा कोई और विकल्प नहीं था। If he hadn't cut the mummy free, अगर वो नहीं काट के अलग करता मम्मी को, thieves most certainly would have circumvented the guards and ripped it apart to remove the gold. अगर कार्टर ऐसा नहीं करता तो जो चोर थे, लुटेरे थे, वो निश्चित रूप से वुड हैव सर्कमवेंटेड, वो धोखा दे देते गार्ड्स को और अंदर आ जाते, एंड रिप्ड इट, और वो काट कर अलग कर देते जो गोल्ड लगा हुआ था उस मम्मी के उसको। In Tut's time the royals were fabulously wealthy. तो जिस समय पे टट जीवित था उस समय पे द रॉयल्स यानी कि जो शाही परिवार के लोग थे वर फैबुलसली वेल्दी यानी कि आश्चर्यजनक रूप से धनी थे। एंड they thought और hoped they could take their riches with them. और वो ये सोचते थे या उम्मीद करते थे कि वो अपनी जो रिचेस हैं यानी उनका जो ये धन है वो अपने साथ ले जा सकते हैं। For his journey to the great beyond, और अपनी उस यात्रा के लिए, टू द ग्रेट बियॉन्ड यानी कि मृत्यु के पश्चात की उस यात्रा के लिए, King Tut was lavished with glittering goods. वो क्या किया गया उसको? लैविश किया गया यानी कि प्रचुर मात्रा में शानदार चीज़ें उसके साथ रखी गई उसकी कब्र के पास। तो बच्चों, क्या क्या चीज़ें थी अभी हम जानते हैं। ये सारे जो भी हमने शब्द पढ़े हैं उन्हें रिवाइज करना है ना, तो चलो रिवाइज करते हैं इन सारे शब्दों को। सबसे पहला है डिफेंस। डिफेंस यानी कि बचाव या फिर प्रत्युत्तर। चॉइस यानी कि विकल्प। थीव्स यानी कि चोरों। सर्टेनली मतलब निश्चित रूप से। सरकमवेंटेड यानी कि धोखा दिया। रिप्ड यानी कि काट डालना। फैबुलसली मतलब आश्चर्यजनक। जर्नी यानी कि यात्रा। तो भाई टट की उस मृत्यु के पश्चात की यात्रा के लिए उसके पास प्रचुर मात्रा में शानदार चीज़ें रखी गई और क्या क्या थी वो?
प्रेशियस कॉलर्स, कीमती कॉलर्स, इनलेड नेकलेसेस, इनलेड यानी कि जड़े हुए हार, and bracelets, rings, amulets. Amulets क्या होता है बच्चों? तावीज़। अ सेरेमोनियल एप्रन, एक समारोह वाला तहबंद भी दिया गया। Sandals, sheaths for his fingers and toes, sheaths यानी कि जो मयान थी फिंगर्स और टोज के लिए वो दी गई। And the now iconic inner coffin and mask all of pure gold, और एक मूर्ति के आकार का कॉफिन और मास्क भी दिया गया। और बच्चों ये जो सभी चीज़ें थी ना वो सब किसकी बनी थी? प्योर गोल्ड की, शुद्ध सोने की। To separate Tut from his adornments, अलग करने के लिए टट को उसके अडोर्नमेंट्स के साथ यानी कि श्रृंगार के सामान के साथ, Carter's men remove the mummy's head. Carter के लोगों ने यानी वो जो व्यक्ति था कार्टर उसके लोगों ने रिमूव कर दिया, हटा दिया मम्मी के चेह-, मम्मी के हेड को, मम्मी के सर को, and severed nearly every major joint, और उन्होंने तोड़ दिए लगभग हर जो मेजर जो जॉइंट होता है उस मम्मी का, उन सबको भी तोड़ दिया। तो बच्चों यहाँ पे क्या क्या मीनिंग्स हैं देखिए, रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहला है लैविश्ड, लैविश्ड यानी कि प्रचुर। फिर है ग्लिटरिंग, ग्लिटरिंग यानी कि शानदार। प्रेशियस यानी कि कीमती। इनलेड यानी कि जड़ा हुआ। एम्यूलेट्स यानी कि ताबीज। सेरेमोनियल यानी कि समारोह। एप्रन मतलब तहबंद। शेट्स यानी कि मयान। आइकॉनिक मतलब मूर्ति के आकार का। सेपरेट यानी कि अलग। अडोनमेंट्स यानी कि श्रृंगार का सामान। रिमूव्ड यानी कि हटा दिया। सीवियर्ड यानी कि तोड़ दिया। वंस दे हैड फिनिश्ड, जब उन्होंने अपना कार्य समाप्त किया, they reassembled the remains on a layer of sand in a wooden box. तो उन्होंने फिर से जोड़ दिए जो अंश थे एक लेयर पे, एक मिट्टी की एक परत के ऊपर उन्होंने फिर से उन अंशों को जोड़ा इन अ वुडन बॉक्स, एक लकड़ी के बक्से में, विद पैडिंग, जिसमें क्या थी भाई, गद्दी भरी हुई थी, दैट कंसील्ड द डैमेज, जिसने छुपा दिया उस डैमेज को, उस क्षति को। The bed where Tut now rest, और क्या किया उन्होंने, देखिए कंसील कर दिया उस डैमेज को, और वो एक ऐसा बिस्तर बन गया जहाँ पे अब टट आराम करता है। आराम करता है यानी कि जहाँ पे उसकी वो ममी रखी हुई है।
Archaeology has changed substantially. जो आर्कियोलॉजी है, जो पुरातत्व है, वो बदल गया है सब्सटैंशियली यानी कि काफ़ी हद तक इन द इंटरवीनिंग डेकेड्स, ये जो बीच के जो दशक थे उनमें। Focusing less on treasure and more on the fascinating details of life and intriguing mysteries of death. तो बच्चों पहले पुरातत्व किस पे ज़्यादा ध्यान देता था? वो जो ट्रेजर होता था उस पे ध्यान देता था, पर अब ऐसा नहीं है। अब जो आर्कियोलॉजी है, अब जो पुरातत्व है, वो ध्यान देता है ट्रेजर पे नहीं, खजाने पे नहीं, पर ज़्यादा ध्यान देता है वो फैसिनेटिंग डिटेल्स पे, दिलचस्प डिटेल्स यानी दिलचस्प जानकारियों पे of life and intriguing mysteries of death. Intriguing यानी कि लुभावने जो रहस्य होते थे मृत्यु के, उनके ऊपर अब ये जो आर्कियोलॉजी है, पुरातत्व है, वो ज़्यादा ध्यान देता है। तो बच्चों क्या-क्या हमने वर्ड्स पढ़े हैं, देखिए हम रिवाइज कर लेते हैं फिर से एक बार। सबसे पहला है फिनिश्ड। फिनिश्ड क्या मतलब होता है? समाप्त किया। फिर है रीअसेंबल्ड। रीअसेंबल्ड यानी कि फिर से जोड़ दिया। पैडिंग यानी कि गद्दी या फिर भराई। कंसील्ड यानी कि छिपा दिया। आर्कियोलॉजी मतलब पुरातत्व। चेंज्ड, चेंज का मतलब क्या होता है बच्चों? बदल गया। सब्सटेंशियली यानी कि काफी हद तक। इंटरवीनिंग मतलब बीच में। डेकेड्स यानी कि दशकों। फोकसिंग यानी कि ध्यान केंद्रित करना। ट्रेजर यानी कि खजाना। फैसिनेटिंग यानी कि आकर्षक या फिर दिलचस्प। डिटेल्स यानी कि जानकारी। फिर है इंट्रूगिंग। इंट्रूगिंग का मतलब होता है लुभावना। और मिस्ट्रीज का मतलब खिसकाया होता है क्या? नहीं, मिस्ट्री का मतलब होता है रहस्यों, है कि नहीं? तो आगे जानते हैं और क्या-क्या पता चला हमें टट के बारे में। It also uses more sophisticated tools. तो बच्चों अब जो आर्कियोलॉजी है, पुरातत्व है, वो ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड, सोफिस्टिकेटेड टूल्स यानी कि परिष्कृत औजार इस्तेमाल करता है, इंक्लूडिंग मेडिकल टेक्नोलॉजी, जिसमें शामिल है चिकित्सीय तकनीक भी। यानी कि अब बच्चों चिकित्सीय तकनीक का भी इस्तेमाल करता है पुरातत्व। इन 1968, तो 1968 में More than 40 years after Carter's discovery, Carter की इस खोज के लगभग 40 साल बाद, an anatomy professor x-rayed the mummy. एक एनाटॉमी का यानी शरीर रचना विज्ञान का जो प्रोफेसर था उसने एक्सरे किया उस मम्मी को, एंड रिवील्ड, और उसने खुलासा किया अ स्टार्टलिंग, चौंका देने वाले तथ्य का। और क्या था वो चौंका देने वाला तथ्य? देखिए, beneath the resin that cakes his chest, his breast bone and front ribs are missing. जो रेजिन है यानी कि वो जो राल है जिसने क्या कर रखा है, ढक रखा है उस पूरी छाती को, उसके अंदर उस एक्सरे के द्वारा क्या पता चला कि भाई एक जो राल है उसके अंदर शरीर है, मम्मी है, उस शरीर में, उस छाती में जो ब्रेस्ट बोन है और जो आगे की रिब्स है वो मिसिंग है यानी कि गायब है। Today diagnostic imaging can be done with computed tomography. आज जो निदानकारी जो इमेजिंग है वो की जाती है कंप्यूटेड टोमोग्राफी से यानी कि सीटी से, by which hundreds of X-rays in cross section, जिसके द्वारा कई सौ एक्सरेज जो हैं वो क्रॉस सेक्शन में एक साथ इस प्रकार से रख दिए जाते हैं जैसे स्लाइसेस ऑफ ब्रेड, जैसे क्या हो भाई, ब्रेड की स्लाइसेस हों। टू क्रिएट, ताकि क्या कर, करा जा सके बच्चों, निर्माण किया जा सके अ थ्री डायमेंशनल वर्चुअल बॉडी का, आभासी शरीर का। तो बच्चों क्या क्या शब्द हैं यहाँ पे जो अभी हमने पढ़े हैं, देखिए। सबसे पहला है सोफिस्टिकेटेड। सोफिस्टिकेटेड यानी कि परिष्कृत। फिर है जटिल, इंक्लूडिंग यानी कि शामिल है, मेडिकल यानी कि चिकित्सीय, टेक्नोलॉजी यानी कि तकनीक, डिस्कवरी मतलब खोज, एनाटॉमी यानी शरीर रचना विज्ञान, रिवील्ड यानी कि खुलासा किया, स्टार्टलिंग यानी कि चौंकाने वाला, फैक्ट मतलब तथ्य, मिसिंग यानी कि गायब होना, डायग्नोस्टिक यानी कि निदानकारी। अब क्या हो रहा है बच्चों, हम इस तकनीक का इस्तेमाल करके सीटी स्कैन का हम एक वर्चुअल बॉडी, एक आभासी शरीर की रचना कर सकते हैं। What more would a CT scan reveal of Tut than the X-ray? एक सीटी स्कैन क्या और बातें बताएगा टट के बारे में जो कि एक्सरे ने नहीं बताई। And could it answer two of the biggest questions, और क्या सीटी स्कैन जवाब दे सकता है दो सबसे बड़े सवालों का, स्टिल लिंगरिंग अबाउट हिम, जो कि काफ़ी समय से क्या है, ऐसे सवाल है जिनके उत्तर नहीं मिले काफ़ी लंबे समय से, और वो क्या है, how did he die, Tut की मृत्यु कैसे हुई, and how old was he at the time of his death, और अपनी मृत्यु के समय पर टट की उम्र क्या थी। तो बच्चों दो शब्द हमने यहाँ पे इंपॉर्टेंट पढ़े हैं, देखिए पहला है वर्चुअल।
वर्चुअल यानी कि आभासी। फिर है रिवील, रिवील यानी कि बताना। King Tut's demise was a big event. जो राजा टट था उसकी जो डिमाइस थी, जो मृत्यु थी, एक वो बहुत बड़ा इवेंट था, घटना थी। इवन बाय रॉयल स्टैंडर्ड्स, शाही मानकों के हिसाब से भी बहुत बड़ी घटना थी। He was the last of his family's line. वो अपने परिवार का क्या था, आखिरी था। And his funeral was the death rattle of a dynasty. और जो उसकी अंत्येष्टि थी वो कैसी थी, जैसे कि मृत्यु खड़खड़ा रही हो एक डायनेस्टी पर, एक राजवंश पर, यानी कि टट की मृत्यु के बाद वो राजवंश क्या हो गया बच्चों, समाप्त हो गया। But the particulars of his passing away, लेकिन जो विवरण है उसकी मृत्यु के, एंड इट्स आफ्टरमैथ, और उसके बाद के जो परिणाम हैं वो अनक्लियर हैं, अस्पष्ट हैं। हेमनोटॉप थ्री, Tut's फादर और ग्रैंडफादर, तो टट के पिता या फिर, अ, जो ग्रैंडफादर थे जिनको क्या बोलते हैं, अमनोटॉप थ्री, उनका नाम था बच्चों ये, वॉज अ पावरफुल पैरा, वो एक ताकतवर पैरा थे। पैरा थे यानी कि बच्चों आपको पता है पैरो का मतलब होता है भाई मिस्र के राजा की जो उपाधि होती है उसे बोला जाता है। Who ruled for almost four decades, और इन्होंने क्या किया, रूल किया, शासन किया लगभग चार दशकों तक। At the height of the eighteenth dynasty's golden age, जब अठारह एटीन्थ डायनेस्टी जो थी वो अपने गोल्डन एज में थी, तब उन्होंने शासन किया था। तो बच्चों क्या क्या शब्द हैं यहाँ पे रिवाइज करने हैं ना, देखिए सबसे पहला है डिमाइस, डिमाइस यानी कि मृत्यु। फिर है रॉयल, रॉयल यानी कि शाही। स्टैंडर्ड्स यानी कि मानकों। फ्यूनरल मतलब अंत्येष्टि। रैटल यानी कि खड़खड़ाना। डायनेस्टी यानी कि राजवंश। पर्टिकुलर्स यानी कि विवरण। पासिंग अवे मतलब निधन। आफ्टरमैथ यानी कि परिणाम। अनक्लियर यानी कि अस्पष्ट। पावरफुल का मतलब होता है ताकतवर। डेकेड्स यानी कि दशकों। हिज सन हेमनोटॉप फोर, ये क्या है बच्चों, फोर। तो उनके जो बेटे थे हेमनोटॉप थ्री के जो बेटे हेमनोटॉप फोर सक्सीडेड हिम, वो उनके उत्तराधिकारी बने। यानी कि भाई हेमनोटॉप थ्री के उत्तराधिकारी कौन थे, हेमनोटॉप फोर। एंड इनिशिएटेड, और इन्होंने क्या किया बच्चों, आरंभ किया One of the strangest periods, एक बहुत ज़्यादा अनोखे काल का, in the history of ancient Egypt, प्राचीन इजिप्ट की इतिहास में। क्यों अजीब भैया, ऐसा क्या किया बच्चों इन लोगों ने? इन्होंने, इन लोगों ने थोड़ी किया था, ये तो राजा तो अमेनोटॉप थे ना, तो इन्होंने एक अजीब से काल की शुरुआत की। कैसे देखिए, द न्यू पैरा, ये जो नए पैरा थे यानी मिस्र के राजा की जो उपाधि है वो, promoted the worship of Aten, इन्होंने क्या किया, बढ़ावा दिया जो पूजा पाठ थी, पूजा अर्चना थी एटन की। एटन कौन है बच्चों? एटन जो थे वो एक सन डिस्क थे, the sun disc. Change his name to Akhenaten, और उन्होंने क्या किया, अपना नाम बदल के क्या रखा, एखनेटन, और सर्वेंट ऑफ द एटन। इसका मतलब क्या होता है भाई, एटन का सर्वेंट, सेवक। And move the religious capital, और उन्होंने क्या कर दी, मूव्ड कर दी। यहाँ पे मूव्ड का मतलब क्या है, बदल दी अपनी धार्मिक कैपिटल को from the old city of Thebes to the new city of Akhenaten known as Amarna. और उन्होंने क्या किया भाई, अपनी जो धार्मिक जो कैपिटल थी उसको भी बदल दिया। तो बच्चों यहाँ पे क्या क्या शब्द हैं देखिए, पहला है सक्सीडेड। सक्सीडेड यानी कि उत्तराधिकारी बने। इनिशिएटेड यानी कि आरंभ किया। स्ट्रेंजेस्ट, स्ट्रेंजेस्ट का मतलब क्या होता है, अनोखा या फिर अजीब। पीरियड यानी कि काल। हिस्ट्री मतलब इतिहास। एंशिएंट यानी कि प्राचीन। पैरो यानी कि प्राचीन मिस्र का राजा। प्रमोटेड यानी कि बढ़ावा दिया। वर्शिप यानी कि पूजा या फिर उपासना। तो उन्होंने क्या किया बच्चों, थीबेस से हटाकर अपनी जो धार्मिक कैपिटल थी वो रख दी थी एक्नेटेन, और उसको क्या बोला जाता था, अमरान बोला जाता था। He further shocked the country, उन्होंने आगे शॉक कर दिया, हैरान कर दिया अपने देश को बाय अटैकिंग म्यूनन। अम्यून कौन थे बच्चों ये, अटैक करके, आक्रमण करके अम्यून को, और ये थे एक बहुत ही मुख्य देवता, प्रमुख देवता। और तब एमनोटॉप फोर ने क्या किया बच्चों, स्मैशिंग हिज इमेजेस, विनाश कर दिया उनके इमेजेस को, मूर्तियों को, एंड क्लोजिंग हिज टेम्पल्स, और उन्होंने इनके जो मंदिर थे उनको भी बंद कर दिया।
It must have been a horrific time, said Ray Johnson, director of University of Chicago's Research Center in Luxor. और ये बात बोली रे जॉनसन ने कि वो जो समय था जब एमनोटॉप फोर शासन कर रहे थे वो बहुत ही भयानक समय रहा होगा। और रे जॉनसन है कौन बच्चों? वो डायरेक्टर है यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के रिसर्च सेंटर की। और कहाँ पर है ये? ये है लक्सर में, the site of ancient Thebes. The family that ruled for centuries was coming to an end. जो परिवार था जिसने शासन किया था कई सेंचुरीज तक, कई सदियों तक, वो क्या हो रहा था, अब उस परिवार का शासन अब आ रहा था अंत के निकट। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए, हम रिवाइज करेंगे। सबसे पहला है फर्दर। फर्दर यानी कि आगे। फिर है शॉक्ड। शॉक्ड का मतलब है हैरान किया। अटैकिंग, अटैकिंग यानी कि आक्रमण करके। मेजर यानी कि प्रमुख। स्मैशिंग मतलब विनाश कर या फिर तोड़कर। इमेजेस यानी कि मूर्तियां। क्लोजिंग मतलब बंद करना। टेम्पल्स यानी कि मंदिरों। And the Akhenaten went a little wacky. और क्या बोला उन्होंने प्रोफेसर ने कि जो एकेंटन था वो थोड़ा पागल हो गया था। आफ्टर एकेंटन्स डेथ, तो एकेंटन की मृत्यु के बाद अ मिस्टीरियस रूलर, एक बहुत ही रहस्यमय शासक नेम्ड स्मिखकारे अपीयर्ड ब्रीफली। एक ये जो था रहस्यमय शासक जिसका नाम क्या था, स्मिनखरे, वो अपीयर हुआ यानी कि आया ब्रीफली कुछ समय के लिए, and exited with hardly a trace, और उसने प्रस्थान कर लिया मुश्किल से कोई निशान छोड़े। And then a very young Tutankhaten took the throne, और उसके बाद एक युवा टटनखातन ने क्या किया भाई, उसने ले लिया वो थ्रोन यानी कि वो सिंहासन। King Tut as he is widely known today. और उनका निकनेम क्या था बच्चों, किंग टट, जिस प्रकार से वो वाइडली जाने जाते हैं आज। The boy king soon changed his name to Tutankhamun. और ये जो युवा राजा थे उन्होंने बहुत जल्द अपना नाम बदल के क्या रख लिया, टुटनखामुन रख लिया बच्चों। तो यहाँ पे क्या क्या शब्द है देखिए। सबसे पहला है रूल्ड। रूल्ड यानी कि शासन किया। सेंचुरीज यानी कि सदियों। वैकी यानी कि पागल।
डेथ यानी कि मृत्यु, मिस्टीरियस मतलब रहस्यमय, रूलर यानी कि शासक, अपीयर्ड मतलब प्रकट हुआ, ब्रीफली यानी कि कुछ समय, एग्जिटेड यानी कि प्रस्थान किया, हार्डली मतलब मुश्किल से, ट्रेस यानी कि निशान। लिविंग इमेज ऑफ अमून, और वो जो उन्होंने नाम बदला उसका मतलब क्या था? एक जीवित छवि अमून की। And oversaw a restoration of the old ways, और वो फिर से वापसी ले आए उन पुराने तरीकों की। He reigned for about nine years, उन्होंने शासन किया लगभग नौ सालों तक। एंड then died unexpectedly, और फिर उनकी मृत्यु हो गई अनएक्सपेक्टेडली, अप्रत्याशित रूप से। तो बच्चों इन पांचों शब्दों के मीनिंग्स हम रिवाइज करेंगे। देखिए सबसे पहला है लिविंग इमेज। लिविंग इमेज यानी कि जीवित छवि। रेस्टोरेशन यानी कि वापसी। रेन्ड यानी कि शासन किया। डाइड यानी कि मृत्यु हो गई। अनएक्सपेक्टेडली यानी कि अप्रत्याशित रूप से। तो बच्चों आज के वीडियो में हमने जाना टट के परिवार के बारे में, उसके पूर्वजों के बारे में। पर अभी भी ये जो टट है, राजा टट है, इसकी जो मम्मी है, इसके बारे में भी तो जानना है ना, वो हम जानेंगे अगले वीडियो में। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।